Hello friends, welcome to our YouTube channel current study centre. Friends, आज की इस video में आप लोगों को बता बताने वाला हूँ 17 जुलाई के Current affairs की वीडियो ये होने वाली है। आप लोग को मैं 17 जुलाई के Current affairs की क्वेश्चंस मैं आप लोगों को इस video में बताऊंगा और इस वीडियो का PDF फाइल आप लोग हमारे Telegram Channel से फ्री में Download कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में। तो आप लोग Telegram Channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, तो आप लोग वहाँ से जाकर Daily Current Affairs के PDF फाइल आप लोग फ्री में Download कर सकते हैं हमारे Telegram Channel से। आप लोग Telegram Channel जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए और फ्री PDF Download कर लीजिएगा वहाँ से। और सारी मैं क्लास की अपडेट्स जो होती हैं, उसके बाद से जो भी रेलवे के नोटिफिकेशंस होते हैं, मैं सारा उस Telegram Channel पर अपलोड किया करता हूं, तो आप लोग Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा। और इस चैनल पर मैं आप लोगों को बता दूं कि Daily Current Affairs की वीडियो और रेलवे के नोटिफिकेशंस और भी गवर्नमेंट एग्जाम्स के वैकेंसीज की अपडेट मैं इस चैनल पर दिया करता हूं, तो आप लोग चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। और चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में विश्व श्रमिक कल्याण योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो अभी विश्व श्रमिक कल्याण योजना ये राजस्थान गवर्नमेंट ने शुरू किया है। कौन से गवर्नमेंट ने? राजस्थान गवर्नमेंट ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाता है, राजस्थान गवर्नमेंट। अब बात यहाँ पर राजस्थान की आती है तो मैप में देखते हैं राजस्थान, ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की मैं चीफ मिनिस्टर की बात करूँ तो राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हो जाते हैं अशोक गहलोत। कौन हो जाते हैं? अशोक गहलोत, ठीक है। और राजस्थान की मैं कैपिटल की बात करूँ तो राजस्थान की कैपिटल हो जाती है जयपुर। क्या जाती है? जयपुर हो जाती है राजस्थान की कैपिटल। और राजस्थान के जो गवर्नर हो जाते हैं, राजस्थान के गवर्नर कौन होते हैं? कलराज मिश्रा। कौन होते हैं? कलराज मिश्रा हो जाते हैं राजस्थान के गवर्नर। और मैं बात करूँ जो, जो कि जयपुर की, तो जयपुर में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम और इंडिया का जो कि दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम राज जयपुर, राजस्थान के जयपुर में बनाया जा रहा है। और ये दूसरा तो आप लोगों को ये, ये तो दूसरा हो गया, तो पहला कौन सा है? तो पहला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद वाला गुजरात का, तो ये सबसे पहला सबसे बड़ा स्टेडियम है। और विश्व का सबसे तीसरा बड़ा स्टेडियम राजस्थान के जयपुर में बनाया जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग इसे भी याद रखिएगा। और मैं बात करूँ अब विश्वकर्मा श्रमिक कल्याण योजना, ये हस्तशिल्प कारीगरों को स्वरोजगार के लिए आवश्यक उपकरण खरीदने के लिए राजस्थान गवर्नमेंट की पाँच पाँच हज़ार रुपये इसमें देगी। कितने रुपये देगी? पाँच पाँच हज़ार रुपये देगी राजस्थान गवर्नमेंट उन सभी के लिए जो भी हस्तशिल्प कारीगर है उनको आवश्यक उपकरण खरीदने के लिए। और ये ये जो कि पैसे दिए जाएंगे वो 18 से 40 वर्ष के आयु के बीच वाले ही लोगों को दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पे बात आती है विश्वकर्मा श्रमिक की बात आती है तो विश्व श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है आपको 1 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 1 मई को मनाया जाता है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में ऑपरेशन साउदर्न रेडीनेस 2023 अभ्यास में किस भारतीय जहाज ने हिस्सा लिया? तो अभी साउदर्न जो कि ऑपरेशन साउदर्न रेडीनेस 2023 हुआ, इसमें भारत की तरफ से आईएनएस सुनैना ने हिस्सा लिया है। कौन सा लिया? आईएनएस सुनैना ने लिया हिस्सा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए हो जाता है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगर मैं बात करूँ अदर ऑप्शन की तो आईएनएस विक्रांत, तो आईएनएस विक्रांत जो है इंडिया का पहला विमान वाहक युद्धपोत है। कौन सा है? इंडिया का पहला विमान वाहक युद्धपोत है। उसके बाद से आईएनएस सुमेधा है, आईएनएस सुमेधा ऑपरेशन कावेरी में हिस्सा लिया था इसने। ऑपरेशन कावेरी जो हुआ था उसमें हिस्सा लिया था इसने आई आईएनएस सुमेधा। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं इस ऑपरेशन की, तो ये ऑपरेशन साउदर्न रेडीनेस 2023 ये हुआ कहाँ पे है? तो ये हुआ है आपका सेशल्स में हुआ है। कहाँ पे हुआ है? सेशल्स में। और सेशल्स की कैपिटल क्या होती है? तो सेशल्स की कैपिटल हो जाती है विक्टोरिया। क्या हो जाती है? विक्टोरिया सेशल्स की कैपिटल हो जाती है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और सेशल के प्रेसिडेंट हो जाते हैं वेवेल रामकलावन। कौन होते हैं? वेवेल रामकलावन हो जाते हैं, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर नियुक्त की गई हैं, उनका नाम क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया की पहली महिला गवर्नर नियुक्त की गई हैं, उनका नाम है, आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ, उनका नाम है मिशेल बुलॉक है। क्या नाम है? मिशेल बुलॉक नाम है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से होता है। अब बात यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की आई है तो मैप में देखते हैं ऑस्ट्रेलिया कहाँ पे है। ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया, आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पे हाईलाइट कलर में, रेड कलर में दिखा रहा है हाईलाइट जो है, ये है ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या जाती है? तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल हो जाती है कैनबरा हो जाती है। कौन सी हो जाती है? ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा हो जाती है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और ऑस्ट्रेलिया की जो मैं बात करूँ, ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हो जाते हैं वो एंथनी एल्बनीज हो जाते हैं। कौन? एंथनी एल्बनीज हो जाते हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और मैं बात करूँ अदर ऑप्शन की, तो ये सेलेस्ते साउलो, तो ये सेलेस्ते साउलो ये है आपकी डब्ल्यू एच ओ की पहली महिला महासचिव, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। कौन है ये? डब्ल्यू एच ओ की पहली महिला महासचिव हो जाती हैं। और परमिंदर चोपड़ा की बात करूँ मैं तो परमिंदर चोपड़ा ये हो जाते हैं आपका पी एफ सी यानी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की ये फर्स्ट फीमेल सीएमडी हो जाती हैं, यानी कि फर्स्ट महिला सीएमडी हो जाती हैं। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। और इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में किस राज्य, हाल ही में किस राज्य में देश की पहली स्पोर्ट्स और ब्रेक डांस अकादमी खोली जाएगी? तो अभी आ, हाल ही में जो कि पहली स्पोर्ट्स और ब्रेक डांस अकादमी खोली जाएगी ये मध्य प्रदेश में खोली जाएगी, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से होता है मध्य प्रदेश। अब बात यहाँ पे मध्य प्रदेश की आई है तो मैप में देखते हैं मध्य प्रदेश कहाँ है।
ये है मैप में मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश की कैपिटल की मैं बात करूँ तो मध्य प्रदेश की कैपिटल हो जाती है भोपाल। क्या हो जाती है? मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल हो जाती है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर की मैं बात करूँ तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हो जाते हैं शिवराज सिंह चौहान। कौन हो जाते हैं? शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के गवर्नर हो जाते हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल हो जाते हैं मध्य प्रदेश के गवर्नर, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश में टोटल लोकसभा सीट की मैं बात करूं तो मध्य प्रदेश में टोटल लोकसभा सीट उनतीस हो जाते हैं। टोटल राज्यसभा सीट की मैं बात करूं तो टोटल राज्यसभा सीट ग्यारह हो जाते हैं। और टोटल विधानसभा सीट की मैं बात करूं तो टोटल विधानसभा सीट दो सौ तीस हो जाते हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में कृष्णा द सेवन सेंस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो अभी कृष्णा द सेवन सेंस नामक पुस्तक ये लिखी है देवाशीष चटर्जी ने लिखी है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सी हो जाता है, देवाशीष चटर्जी। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। और इस पुस्तक को तो लिखी देवाशीष चटर्जी ने, बट इस पुस्तक को लॉन्च किसने किया है? तो इसे लॉन्च किया है केरल के गवर्नर ने लॉन्च किया है, ठीक है। केरल के गवर्नर कौन हो जाते हैं? आरिफ मोहम्मद खान। ये आरिफ मोहम्मद खान ने इस पुस्तक को लॉन्च किया है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत के इतिहास में पहली बार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश के किस राज्य की विधानसभा को संबोधित किया? तो ये देखिए, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई महिला राष्ट्रपति किसी देश के देश के किसी भी राज्य की विधानसभा को संबोधित किया हो। तो ये कि दो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी जो है हमारी हैं प्रेजेंट टाइम के चीफ प्रेसिडेंट, इन्होंने अभी राजस्थान गवर्नमेंट जो कि विधानसभा है उसके विधानसभा को संबोधित किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही होता है, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और मैं बात करूँ राजस्थान इनकी द्रौपदी मुर्मू की, द्रौपदी मुर्मू को अभी हाल ही में सूरीनाम के सूरीनाम का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है? द येलो स्टार, इन्हें से इन्हें इससे इसने को सम्मानित किया गया है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और मैंने राजस्थान का डिटेल्स मैंने आपको पहला क्वेश्चंस में बताया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और राजस्थान के यहाँ पर मैं बात कर बता दे रहा हूँ आपको लोकसभा सीट की, तो राजस्थान में टोटल लोकसभा सीट ट्वेंटी फाइव हो जाते हैं। राजस्थान में विधानसभा सीट की मैं बात करूँ तो टेन टेन हो जाते हैं, सॉरी राज्यसभा सीट। और विधानसभा सीट की मैं बात करूँ तो दो सौ विधानसभा सीट हो जाते हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में किस राज्य के आथुर पान को जीआई पान के पत्ते को जीआई टैग मिला है? तो अभी जो कि ये आपका हो जाता है तमिलनाडु का एक आथुर पान का पत्ता होता है, इसी को आज जीआई टैग मिला है। और आथुर पान का पत्ता ये तमिलनाडु के थूथुकुडी ज़िले में, किस ज़िले में? थूथुकुडी ज़िले में ये जो कि पान का पत्ता होता है, थूथुकुडी ज़िले के आथुर गांव में ये पान का पत्ता होता है, आथुर पान, और उसी को यह जीआई टैग मिला है। तो ये कहाँ का है? तमिलनाडु का है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पे मैं बात करूँ GI tag, other GI tag की, तो अभी बनारसी पान को भी जीआई टैग मिला है। उसके बाद से और हो जाता है मध्य प्रदेश के जो गोंड जनजाति की पेंटिंग है उसको जीआई टैग मिला है। उसके बाद से झारखंड के बस झारखंड का जो है बसुहली पेंटिंग उसको भी जीआई टैग मिला है। उसके बाद बिहार के मरीचा चावल को भी जीआई टैग मिला है। उसके बाद से बनारस के लंगड़ा आम को भी जीआई टैग मिला है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और बात यहाँ पे तमिलनाडु की आई है तो तमिलनाडु को मैं मैप में देखता हूँ। ये रहा मैप में तमिलनाडु, जो आप लोगों को ये दिखाई दे रहा है ब्राउन कलर का, ये है तमिलनाडु। और तमिलनाडु की मैं कैपिटल की बात करूँ तो तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई हो जाती है। क्या होती है? तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई हो जाती है। और तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर होते हैं वो एम के स्टालिन हो जाते हैं। कौन होते हैं? एम के स्टालिन। और उसके बाद तमिलनाडु की मैं गवर्नर की मैं बात करूँ, तमिलनाडु का गवर्नर हो जाते हैं आर एन रवि। कौन होते हैं? आर एन रवि होते हैं तमिलनाडु के गवर्नर। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और जीआई टैग की मैं बात करूँ तो जीआई टैग की फुल फॉर्म होती है जियोग्राफिकल इंडिकेशन होता है, ठीक है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन। और जीआई टैग जो कि ये अधिनियम कब आया था, तो ये आया था 1999 में आया था, बट ये जीआई टैग जो है ये लागू हुआ था 2003 में हुआ था। कब लागू हुआ था? 2003 में हुआ। अधिनियम तो 1999 में आया था, बट लागू 2003 में हुआ। और पहला जीआई टैग ये दिया गया था 2004 या 5 में दिया गया था। और किसे दिया गया था? तो पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग चाय को जीआई टैग पहला मिला था, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में किसे गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो अभी हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 से अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को सम्मानित किया गया है। किसे सम्मानित किया गया है? अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को सम्मानित किया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही होता है। अब मैं बात करूं अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड की, तो इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? तो ये अडानी और ट्रांसमिशन लिमिटेड कंपनी के एमडी और सीईओ हो जाते हैं, ये हो जाते हैं अनिल सरगना। कौन हो जाते हैं? अनिल सरगना हो जाते हैं, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि प्रत्येक वर्ष किस दिन नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। और बात करूं मैं नेल्सन मंडेला की, तो नेल्सन मंडेला ये उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर के 1999 तक ये साउथ अफ्रीका के जो कि अश्वेत राष्ट्रपति, पहले अश्वेत राष्ट्रपति बने थे ये, तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा, नेल्सन मंडेला। इनका जो कि प्रत्येक ईयर में 18 जुलाई को दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हाल ही में किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2023 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार से सम्मानित किया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाता है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, और मैं बात करूं नरेंद्र मोदी जी की, तो नरेंद्र मोदी जी की जो मैं बात करूं, ये अभी अभी इनको मिस्र का सर्वोच्च हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड यानी कि सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है और ये तेरहवां अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड था ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का। ठीक है, तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये रहे आज के Current affairs जो कि टोटल क्वेश्चंस थे 17 जुलाई के रिलेटेड, 17 जुलाई से रिलेटेड। तो इसे भी आप लोग याद रखिए, इन सब का आप लोग क्वेश्चंस को याद रखिएगा। और इस वीडियो का PDF फाइल हमारे Telegram Channel से Download कर सकते हैं और Telegram Channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और डेली उस पर फ्री PDF अपलोड किया जाता है और रेलवे के नोटिफिकेशंस भी अपलोड किए जाते हैं और इस चैनल पर भी वीडियो अपलोड कर दिया जाता है, इन्फॉर्म कर दिया जाता है आपको। तो आप लोग इस सारे नोटिफिकेशंस और Daily Current Affairs की वीडियो पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.